नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। सभी पेंशन धारकों के लिए आज की यह एक महत्वपूर्ण जानकारी है, सभी पेंशन धारक ध्यान दें। यह एक कार्य करना अनिवार्य, अन्यथा आपकी पेंशन हमेशा के लिए बंद हो जाएगी। आपके बैंक खाते में पेंशन राशि को ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। और यदि आप समय-समय से अपनी पेंशन अपने बैंक खाते में लेना चाहते हैं तो यह एक कार्य आपको करना ही है, यह कार्य करना अनिवार्य है। यदि आपकी रुकी पेंशन है तो आपको जो रुकी पेंशन है वह भी मिलना आपको प्रारंभ हो जाएगी। रुकी हुई पेंशन एक साथ आपके बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफर कर दी जाएगी। आज की यह जानकारी सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा पेंशन धारकों के लिए है। सभी जानकारी डिटेल वाइज में आपको मिलने जा रही है। वह कौन सा कार्य है उसके बारे में हम आपको बताएंगे, कैसे आप करवा सकते हैं वह भी तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा, यदि आप इनमें से किसी भी एक पेंशन का लाभ ले रहे हैं या पहले आपके बैंक खाते में पेंशन आ रही थी अब आना बंद हो गई है, यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। पेंशन धारकों के लिए एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जिस किसी पेंशन धारक पेंशन नहीं ले रहे हैं, पेंशन रुक गई है, क्या कार्य करना है वह भी हम आपको बताने जा रहे हैं। यहां पर देखिए, चलिए आपको बता देते हैं। उनकी पेंशन बैंक खाते में ट्रांसफर नहीं की जाएगी, वह पेंशन से वंचित रह जाएंगे यदि आपने यह महत्वपूर्ण कार्य नहीं कराया है। देखिए, सभी पेंशन धारकों को पेंशन का ई केवाईसी कराना अनिवार्य है। बैंक केवाईसी उन्हें कराना है जो काफ़ी लंबे समय से पेंशन का लाभ ले रहे हैं, लेकिन अपने अकाउंट नंबर से अपने आधार कार्ड को लिंक नहीं कराया, तो उन्हें अपना बैंक केवाईसी कराने की आवश्यकता है। सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा पेंशन धारकों को अपना अकाउंट नंबर एनपीसीआई मैपिंग से कराने की आवश्यकता है। अपने बैंक में जाकर ये एनपीसीआई मैपिंग आप करवा सकते हैं।
पेंशन एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलतियां हो रही थी, आपने वह भी ठीक करा ली है, करेक्शन करा लिया है, संशोधन करा लिया है, अच्छी बात है। देखिए, बहुत से ऐसे पेंशन धारक हैं जिन्होंने पेंशन का ई के वाई सी भी करा लिया है, बैंक के वाई सी कंप्लीट करा लिया, N P C I mapping भी करा लिया, पेंशन एप्लीकेशन फॉर्म में जो गलती हो रही थी वह भी संशोधन करा ली है। और यदि किसी पेंशन धारक का जॉइंट बैंक खाता है तो उनको पेंशन नहीं मिल पाएगी। सबसे बड़ा एक यह भी नियम है, यदि आपका जॉइंट खाता है तो आप इसको अलग करा लीजिए, अन्यथा आपको पेंशन नहीं मिल पाएगी। कुछ ऐसे पेंशन धारक हैं जिन्होंने ये सभी कार्य पूरे करा लिए हैं, लेकिन फिर भी पेंशन राशि बैंक खाते में नहीं आ रही है। उसका कारण वह एक कार्य है, कौन सा वह कार्य, ये हम आपको आगे बताने वाले हैं। देखिए, लेकिन फिर भी पेंशन नहीं आ रही ये सभी कार्य करने के बाद भी, तो ऐसे सभी वृद्धावस्था पेंशन धारकों को एक कार्य करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, अनिवार्य है। जिला समाज कल्याण विभाग द्वारा जिले के सभी ब्लॉकों में सूचित कर दिया गया है और जिन वृद्धावस्था पेंशन धारकों का राशन कार्ड से पेंशन लिंक नहीं है वह लिस्ट भी जारी कर दी गई है। यदि आप भी लिस्ट में अपना नाम देखना चाहते हैं तो अपने गांव के ग्राम प्रधान या फिर पंचायत सहायक से आप संपर्क कीजिएगा। तो देखिए, उनसे आपको संपर्क करना है। यदि उस लिस्ट में जो ग्राम प्रधान के पास या फिर पंचायत सहायक के पास लिस्ट है, यदि उस लिस्ट में आपका नाम है तो आपको राशन कार्ड से अपनी पेंशन को लिंक कराने की आवश्यकता है। यह आप कैसे करवा सकते हैं, यह सहायता आप अपने पंचायत सहायक से ले सकते हैं। अब देखिए वह लिस्ट किस प्रकार की है, कैसे लिस्ट आपको देखने को मिलेगी, तो चलिए वह लिस्ट भी हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। देखिए दोस्तों, जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वह हमने यहाँ पर हाइड कर दी गई है। अब यहाँ पर आप देखिए लिखा मिलेगा आपको total application was family ID not found, यानी कि यह लिस्ट उन पेंशन धारकों की है, उन व्यक्तियों की है जिनकी फैमिली आईडी यहाँ पर फाउंड नहीं हुई है, फैमिली आईडी उनको नहीं मिल पाई है। तो सबसे पहले यहाँ पर पेंशन स्कीम देखिए, यहाँ पर ओल्ड एज का नाम लिखा हुआ है। ये सभी वृद्धावस्था पेंशन धारकों की लिस्ट है। यहाँ पर आपको आपके ब्लॉक का नाम दिखा मिलेगा, यहाँ पर आपकी पंचायत का, यहाँ पर आपके गांव का।
ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर लिखा है राशन कार्ड नहीं, राशन कार्ड नहीं, राशन कार्ड नहीं। बहुत से ऐसे पेंशन धारक हैं जिनका राशन कार्ड नहीं बना हुआ है। तो ऐसी स्थिति में देखिए परिवार के सभी व्यक्तियों के पास राशन कार्ड नहीं होता, कोई एक मुखिया होता है जिसका राशन कार्ड बना होता है। उस राशन कार्ड में आपकी यूनिट जुड़ी हुई होनी चाहिए। यदि उस राशन कार्ड में आपकी यूनिट जुड़ी हुई है तो वह राशन कार्ड की फोटोस्टेट आप जरूर लगवाइएगा और अपना ये कार्य आप कंप्लीट करा सकते हैं। देखिए ये हम आप प्रूफ के साथ आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर पेंशन धारक का नाम है, यहाँ पर उनके आ, आ, पिताजी का नाम देखने को मिलेगा, यहाँ पर मोबाइल नंबर है, यहाँ पर किस कैटेगरी में आते हैं, जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी, और यहाँ पर उम्र कितनी है। देखिए यहाँ पर ये सभी अपडेट की गई है। तो जब अपना ग्राम पंचायत से या फिर अपने पंचायत सहायक से संपर्क करेंगे तो इसी प्रकार से लिस्ट में आपको अपना नाम देख लेना है। आप यदि आप ग्रामीण क्षेत्र के हैं तो इस प्रकार से आपको लिस्ट देखने को मिलेगी और आप लिस्ट में इसी प्रकार से अपना नाम जाकर उनसे मिलकर लिस्ट लेकर चेक कर सकते हैं। आगे अब हम आपको बताते हैं, सभी वृद्धावस्था पेंशन धारकों को यह कार्य एक निश्चित समय तक करना अनिवार्य है, अन्यथा हो सकता है आपको इस बार सरकार द्वारा जो पेंशन ट्रांसफर की जाएगी उससे आप वंचित भी रह सकते हैं यदि आप यह कार्य नहीं करा पाएंगे। वृद्धावस्था पेंशन धारकों के अलावा जितने भी दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था, देखिए वृद्धावस्था पेंशन धारकों के अलावा जितने भी दिव्यांग विधवा कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा पेंशन धारक हैं उनके लिए अभी यह कार्य करना अनिवार्य है या फिर नहीं है। अभी तक इसका कोई भी निर्देश जारी नहीं किया गया है। केवल और केवल अभी यह निर्देश वृद्धावस्था पेंशन धारकों के लिए निकाला गया है, तो उनको यह कार्य करना अनिवार्य है। आने वाले समय में उनके लिए भी यह नियम पारित हो सकते हैं और यदि सरकार द्वारा यह नियम बनाए गए तो उनको भी यह कार्य करना अनिवार्य हो जाएगा। लेकिन अभी केवल और केवल जितने वृद्धावस्था पेंशन धारक हैं उत्तर प्रदेश राज्य के, तो उन सभी को यह कार्य करना अनिवार्य है। और जितने शहरी क्षेत्र के पेंशन धारक हैं वृद्धावस्था पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो वह अपने नगर निकाय के जाकर अधिकारियों से संपर्क कर सकते हैं। अपने जिला समाज कल्याण में जाकर अधिकारियों से जरूर मिल लीजिएगा और अपना ये कार्य जरूर जल्द से जल्द कंप्लीट करा लीजिएगा। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।